आज भी practical knowledge है और वो भी free में रहने वाल है आज drawing reading सीखो गया आप basic सीखो गए कि कैसे elevation देखनी है कैसे section देखनी है कैसे हमें working drawing दिये होती है जो tie beam रहता है उसकी detail कैसे होती है door window की detail कैसे होती है फिर shuttering की beam कोन सा कैसे कहा shuttering करनी है कितने level पे करनी है यह सब चीजे कैसे देखी जाती है इनकी help से आप सीखोगे तो basic से सिखाऊंगा और आपको पूरे तरीके से बताऊगे की drawing को देखने की tips क्या होते हैं उससे पहले please channel को subscribe कर लो और bell icon कर दो आज इसका देख लो सबसे पहले यहाँ table देखते हैं हम समयशा जब भी drawing देखने जाओ जो side पे general notes होते हैं उनको पहले नजर मार लो यह जो general notes है यह notes ही हमार ली है यह यहाँ देखो यह क्या लिखा हुआ है इनोंने जो d1 है door and window schedule लिखा हुआ है तो d1 जो उसका lintel level रहेगा 8 foot मतलब इसका जो इधर से हमें 2 detail मिलेंगी एक तो lintel हमारा कहा हैगा 8 foot तक दर्वाज़े तो उसका वहां तक रहेगा 8 foot पे और size क्या रहेगा door का 7 by 8 foot कितना रहेगा 7 by 8 foot फिर d2 है 8 उसका रहेगा फिर रहेगा 15 by 8 foot यह बड़े door क्यों है यह एक जो building है commercial building है मतलब industrial building है और इसमें इसलिए बड़े बड़े door है क्योंकि बात में late machine या बगारा कुछ डालना रहेगा फिर हम यहां देखते हैं क्या क्या चीज़ें हमें देखने लाएक है हमारी ये grid दिया हुआ है C grid, D grid, E grid, F grid इनको पहले ही side पे mark कर लिया जाता है इनको जब mark कर लिया तो हमें क्या मिल जाता है तो हमें मिल जाता है कि हमारा पहले A grid mark कर लिया हमने फिर B grid mark कर लिए फिर C कर लिए तो हमें मिल जाएगा यहां से यहां distance कितना है 5 foot 3 inch फिर यहां B से C तक कितना है 15 foot 9 inch और इसकी help से हम क्या करते है जब यह grid कर लिए हमें मिल गया फिर हमारा क्या होता है हमें wall का center मिल जाता है जैसे यहां wall का center मिल गया हमें यह wall का center मिल गया यहां wall का center मिल गया यहां column का center मिल गया तो इससे easy हो जाता है construction करना ठीक है अभी यह जो shape होती है यह door के लिए mention की हुई है उन्होंने लिखाया कि यहां पे D6 door आएगा तो फिर हम schedule में जाते हैं वहां से देखते हैं कि D6 door का size क्या है D6 है 8 foot कितना है 8 foot उसका 8 foot पे लिंटल आएगा 4 foot by 8 foot का वो दर्वाजा रहेगा छोटा दर्वाजा है clear इस हिसाब से किया होता है और यहां यह देखो projection आएगी इन्होंने पहले लिखे है कि projection के जो लिंटल रहेगा वो इस तरीके से रहेगा clear और 2 foot इसकी projection रहने वाली है यहां stair दिये हुई है यहां D3 का फिर यहां ventilation V1 यह रहा V1 तो V1 का उन्होंने दिया होगा कि V1 का schedule कैसे रहेगा यह रहा V1 रहेगा 6 foot का उसका lintel हो रहेगा sill level ठीक है और 8 foot पे उसका lintel आएगा और 2 foot बए 2 foot का हमारा वो रहने वाला है clear इतना clear हो गया फिर आगे पढ़ते हैं और गया हमें देखने वाला है यह level 00 दिया है कि इस level पे इस lab आएगी मतलब 00 level हो जाएगा यहां ground floor का आगया अभी आएगा यहां first floor और first floor का यहां दिया हुए आनने पूरा कि कैसे कैसे आपको provide करना है यह देखो clear अभी देखते है में दिक्कत आती है यह आपने देखा होगा कि यह जो चीज है यह C है यह B है यह क्या है और एक देखो एक ऐसे काटा हुए है मतलब एक का direction इस तरफ है कैसे यह देखो C इस तरफ है न एक का direction इस तरफ है यह क्या है section काटी हुए अगर आप देखो अगर इसको समझने का तरीका सबसे क्या है इधर खड़े हो जाओ आप खड़े हो गए यहां पर अगर C यहां है न अगर यहां से building को देखोगे तो आपको यह हिस्सा दिखेगा पूरा इस side वाला ठीक है तो हम CC section देखते है CC section हमें क्या कहती है यह रही CC section हम अगर वहां खड़े थे तो उस जगा से हमें क्या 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 दिखेगा उससे हम building construction सकते हैं 3D visualization हो जाती है ठीक है उदर से हमें दिखा कि हमें एक तो ventilation दिख रहा है यहां पर दूसरा bedroom door दिख रहा है और उपर लिखा हुए है projection at the little level with granite तो यहां great night top आना है मतलब हर जो भी elevation है उस पर great night टाइप दिया जैसे projection है यह बार जो चज्जा निकला हुआ है इसमें भी 2 foot के चज्जा है great night उपर लगाने मतलब great night top है फिर यहां पे इन्होंने पूरा level लिखा हुए finish level आपका आ जाएगा 1 foot 3 inch पे यह चोटा सा लिखा हुए इसको मैं थोड़ा बढ़ा करता हूँ आपको पूरा दिख जाएगा easily ठीक है देखो उन्होंने पूरा level दिया हुता कि कौन सी चीज कहा आने वाली है finish level 1 foot 3 inch पे फिर 8 foot पे हमने क्या पढ़ा था हमारा lintel आएगा lintel level यह lintel आगए clear फिर हमारा दूसरा क्या चीज थी दूसरी हमारी थी फिर यह ground floor की slab bottom आ गया यह a level पे मतलब 8 foot से 2 inch मतलब total 10 foot पे finish floor level से FFL से हमारा 10 foot पे bottom आ जाएगा और floor level वो कितना हो जाएगा जितनी हमें slab mention होगी तो slab हमें mention है अगर लगा लो change की तो 10 foot change पे हमारी slab की finishing होनी चाहिए तो इस तरीके से हम level देखते हैं फिर दूसरा यहां से start हो जाएगा तो इस तरीके से आपको section देखनी रहती है तो section से हमें काफी चीज़े clear होती है अभी दूसरी चीज़ देखते हैं इसको मैं छोटा करता हूँ तो आपको देखेगा अभी लगा लगा लो उन्होंने कहा यह जो हैं यह elevations दी हुई है कि बाहर से अगर north से आप देखोगे अपना गर सौरी यह building या गर जो भी है तो आपको कुछ ऐसा दिखेगा north से तो उसमें क्या north से हमें क्या क्या दिख रहा है हमें दिख रहा है यह windows दिख रही है दो projection ग्रेड़ नाइट मतलब इना क्या क्य अगर हम elevation B भी देखते है हमने पहले देखा यहां खड़े हो के इस तरफ तो हमें यह सब चीजे देखी अगर हम यहां देखे हैं हमने जो जो चीजे देखी वो यहा दिख रही है देखो उधर हमने यहां क्पड़े हुए था हमें D9 दिखा तो हमें D9 दिखा इदर ventilation था त अगर यहां से उसने section काटी है सबसे पहले CD दिखेगी हमें आदी तो हमें पता चल जाएगा CD किस तरीके से मुझानी है फिर यह door दिखेगा हमें ठीक है फिर यह slab दिखेगी हमें यह no foot वाली slab तो इसको देख लेते हैं अभी selection bb तो यह section bb दिखे देखो जी हमें CD दिख गई कि CD किस तरीके से रहेगी तो पूरा यह दिख रहा है कितने step हैंगे एक दो तीन चार पूरी CD बनी हुई दिख रही है फिर हमें एक slab दिख रही थी जो कम level पे थी वो यह slab है यहां level लिखा होगा यह आगए 8 foot यह आगए 10 foot तो यह projection with grenade यह इस तरीके से बनेगी फिर यह आगई यह main slab आगई clear और उपर का first floor का इस तरीके से बनने वाला है तो इस तरीके से हम elevation देखने हैं और elevation से हमें काफी clear चीज होती है और कभी भी जो construction होती है इस प्लान यह structure के ब्रोसे नहीं होती है working drawing जो हमारी है कि हमें elevation दिखन section दिखने हैं कि हमें जो confusion रहती है कि कैसे दिखेगा कैसे काम होगा तो वो इन से clear होता है तो हर एक चीज आपको देखना आनी चाहिए अभी मैं आपको shattering की drawing दिखाता हूं कि shattering में कैसे दिखाया होता है देखो सबसे पहले journal notes हमें पढ़ने रहते हैं तो इन्होंने note दिय होगा है can only provide one by one by two inch camber at every beam junction in shattering तो इन्होंने कहा है जो junction हमारे क्या होगा पहले समझो यह यह हमारा column है यह column है और यहां beam जूड रहा है यहां भी beam जूड रहा है तो जो junction होता है वो क्या होता है यह junction हुआ जहां beam और column मिलते हैं वो हमारा junction हो गया तो यहां यह junction है और यहा है लगा लो डेड़ इंच मतलब एपरोक्स पकलो एमेम में समझा देता हूँ 30 एमेम हर जगा आपको जहां जंक्शन होगा वहां से बॉटम जो बीम का बॉटम होगा 30 30 एमेम उंचा होगा क्यों जब बीम को डाउन किया जाएगा जहां अब फ्यूचर में वह कॉंक्रीट के टाइम भी उंचा ही रहना चाहिए यह नहीं कि बीम डाउन होगा तो वह कैंपर रखा जाता है कि फ्यूचर में डिफ्लेक्शन हो तो वह उसको काउंटर कर सके यह रड़ कलर की डोटी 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 तो उस बीम का साइज होगा ठारा इंच बाई 24 इंच यह बीम जो रहे गए पूरा बीम ठारा इंच बाई 24 इंच का फिर जो ब्लू वाला है यह बारा इंच बाई 24 इंच करेगा यह पूरा बीम 14 इंच बाई 24 इंच करेगा फिर जो यह 12-Y 24-Y 24-Y 14-Y वैश से रहेगा वैसे इन्होंने सहरा दिया हुगा है और साथ में mention किया हुगए कि slab 6-inch थिक रखनी है ठीक है और जहां मैं अलग किया है कि चेंच नहीं, आठ इंच रखनी है, वहीं आपको आठ इंच रखनी है, लेकिन mostly जो slab रहेगी, चेंच की रहेगी, और फिर उन्हें ने ये section दिया होगा कि T beam आपका कैसे आएगा, देखो अगर इसी beam को हम ले लें, ये beam है जो blue color वाला, तो slab आपकी आगे उपर 6 इंच की, और नीचे beam आगया आपका 24, 24 इंच, तो beam की जो लटक रहेगी, वो 24 इंच रहेगी, पूरा उपर slab से लेके नीचे तक बीम नहीं रहेगा, 24 इंच, जो beam की लटक है, वो 24 इंच रहेगी, और उपर 6 इंच की slab लग से, तो total 30 इंच हो गया, तो इस तरीके से आपको provide करनी है, जैसे यहाँ, 18 इंच आपका लटक रहेगी, और चेंच slab तो 24 इंच रहेगी, तो इस तरीके से आपको provide करना है, यह ठीक है, यह CD आगई, और यहाँ पर उन्होंने mention किया है, कि beam का, center to center distance के रहेगा है, sorry उन्होंने center नहीं दिये, beam के face से face इन्होंने दिये हुए, देखो, यहाँ यह beam से यह beam, कितना देगा, 13 foot और 10 inch, यहाँ इस face से इस face तक, तो इस तरीके से यह shattering की जाती है, यह shattering का देख लिए, अभी हम beam का दिखाती है आपको, देखो जो हमारा tie beam रहता है, तो उसका भी इन्होंने mention किया होगा है, कि tie beam आ ना होगा पूरा, ठीक है, जैसे TB1 है, TB1 की detail देगी होगी, इतने वह इतने का, जैसे TB8 है, TB8 की detail देगी होगी, इतने वह इतने का, बस आपको इधर से क्या देखना होता है, इस plan से आपको लगेगा कि इधर से, इधर तक कितना distance है, वो दे दिया, फिर इसका size हमें मिला हो होगा है, तो I hope आज कुछ ना कुछ सीखा होगा, तो ऐसी चीजें मैं आपके लिए लाता रहूँगा, बस आप चैनल को subscribe करके रखो और बहल आइकन दबा के रखो, thank you guys.